प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। वाणी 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 पवित्र है, शाश्वत है, जीवन का मन्ना है।
19 नवंबर शुक्रवार। पहला पाठ मकाबियों का पहला ग्रंथ, अध्याय चार, पद संख्या छत्तीस से सैंतीस, बावन से उनसठ। उस समय यूदस और उसके भाइयों ने यह कहा, हमारे शत्रु हार गए, हम जाकर मंदिर का शुद्धिकरण और प्रतिष्ठान करें। समस्त सेना एकत्र हो गई और सिय्योन के पर्वत की ओर चल पड़ी। एक सौ अड़तालीसवें वर्ष के नौवें महीने अर्थात किसलेव के पच्चीसवें दिन लोग पांव फटते ही उठे और उन्होंने होम की जो नई वेदी बनाई थी उस पर विधिवत बलि चढ़ाई। जिस समय और जिस दिन गैर यहूदियों ने वेदी को अपवित्र कर दिया था, उस समय और उसी दिन भजन गाते और सितार, वीणा तथा झांझ बजाते हुए उन्होंने वेदी का प्रतिष्ठान किया। सब लोगों ने दंडवत कर आराधना की और ईश्वर को धन्य कहा, जिसने उन्हें सफलता दी थी। वे आनंद के साथ होम, शांति तथा धन्यवाद का यज्ञ चढ़ाकर आठ दिन तक वेदी के प्रतिष्ठान का पर्व मनाते रहे। उन्होंने मंदिर का अग्रभाग सोने की मालाओं तथा ढालों से विभूषित किया, फाटकों तथा याजकों की शालाओं को मरम्मत किया और इनमें दरवाजे लगाए। लोगों में उल्लास था और उन पर लगा हुआ गैर यहूदियों का कलंक मिट गया।
यूदस ने अपने भाइयों तथा इस्राएल के समस्त समुदाय के साथ यह निर्णय किया कि प्रतिवर्ष उसी समय अर्थात किसलेव के पच्चीसवें दिन से लेकर आठ दिन तक वेदी के पुनः प्रतिष्ठान का पर्व उल्लास तथा आनंद के साथ मनाया जाएगा। यह प्रभु की वाणी है।
संत लूकस के अनुसार पवित्र सुसमाचार अध्याय 19 वाक्य 45 से 48 तक। यीशु मंदिर में प्रवेश कर बिक्री करने वालों को यह कहते हुए बाहर निकालने लगे, लिखा है, मेरा घर प्रार्थना का घर होगा, परंतु तुम लोगों ने उसे लुटेरों का अड्डा बना दिया है। वह प्रतिदिन मंदिर में शिक्षा देते थे। महायाजक, शास्त्री और जनता के नेता उनके सर्वनाश का उपाय ढूंढ रहे थे, परंतु उन्हें नहीं सूझ रहा था कि क्या करें, क्योंकि सारी जनता बड़ी रुचि से उनकी शिक्षा सुनती थी। यह प्रभु का दिव्य सुसमाचार है। ख्रिस्त प्रभु की जय। मेरे प्रिय भाई और बहनों, आज का पहला पाठ मकाबियों के दूसरे ग्रंथ के अध्याय चार से लिया गया था। उस अध्याय के प्रारंभ में आप पढ़ेंगे कि किस तरह यूदा के नेतृत्व में यहूदियों ने यूनानी सेना को हराया, बहुत बुरी तरह से हराया। जबकि अध्याय की शुरुआत में आप पढ़ेंगे कि यूनानी सेना कितनी शक्तिशाली थी, उनके पास कितने शस्त्र थे और यहूदी सेना में उसके पास कुछ नहीं था, हल्के फुल्के शस्त्र थे। लेकिन यूदा ने अपने लोगों को ईश्वर के चमत्कारपूर्ण कार्यों की याद दिला दिलाकर सामर्थ्य से भर दिया कि किस तरह ईश्वर ने अपनी जनता के लिए लाल समुद्र को दो भागों में विभाजित किया। वही ईश्वर हमारे साथ है और हमारे साथ लड़ेगा। लोगों में विश्वास और सामर्थ्य भर गया और इस प्रकार उन्होंने यूनानी सेना का सामना किया और यूनानी सेना को हराया। आप पढ़ेंगे स्तोत्र 20 के वाक्य 8 में, स्तोत्रकार कहता है, कुछ लोग रथों पर और कुछ लोग अश्वों पर गौरव करते हैं, हम तो अपने प्रभु ईश्वर की दुहाई देते हैं। कुछ लोग रथों पर और कुछ लोग अश्वों पर, घोड़ों पर गौरव करते हैं, लेकिन हम तो प्रभु अपने प्रभु ईश्वर की दुहाई देते हैं। और उन्होंने वही किया। ईश्वर की दुहाई देते हुए यूदा और उस, उसकी सेना ने यूनानी सेनाओं को हराया और वहां से यरूशलेम आसपास के प्रांतों से भगा दिया।
उसके बाद आज के पहले पाठ में आप देखेंगे कि किस तरह लोगों ने सोचा कि हम यरूशलेम को, मंदिर को पवित्र करेंगे और वहाँ पर ईश्वर के नाम पर स्तुति की भेंट चढ़ाएँगे। वचन में लिखा हुआ है, सब लोगों ने दंडवत कर आराधना की और ईश्वर को धन्य कहा जिसने उन्हें सफलता दी थी। वे आनंद के साथ होम, शांति तथा धन्यवाद का यज्ञ चढ़ाकर आठ दिन तक वेदी के प्रतिष्ठान का पर्व मनाते रहे। उन्होंने ईश्वर को धन्यवाद का बलिदान चढ़ाया। आप पढ़ेंगे स्तोत्र पचास के वाक्य तेईस में प्रभु कहते हैं, जो मुझे धन्यवाद का बलिदान चाहता है वही मेरा सम्मान करता है। जो मुझे धन्यवाद का बलिदान चाहता है वही मेरा सम्मान करता है। और यूदा के नेतृत्व में यहूदियों ने यही किया, ईश्वर को धन्यवाद का बलिदान चढ़ाया। क्या मतलब इसका? सब कुछ का यश ईश्वर को दिया। उनको इस बात का एहसास था कि ईश्वर ने उनको विजय दिलाया था, इसीलिए सारा यश ईश्वर को दिया जाना चाहिए। हम पढ़ेंगे स्तोत्र अड़सठ के वाक्य बीस में और इक्कीस में लिखा हुआ है, हम प्रतिदिन प्रभु को धन्यवाद दिया करें, हम प्रतिदिन प्रभु को धन्यवाद दिया करें, ईश्वर हमें संभालता और विजय दिलाता है। हम प्रतिदिन प्रभु को धन्यवाद दिया करें, ईश्वर हमें संभालता और विजय दिलाता है। ईश्वर हमारा उद्धार करता है, प्रभु ईश्वर हमें मृत्यु से बचाता है। और यहूदियों ने यूदा के नेतृत्व में यही किया। हम पढ़ते हैं यूनानियों ने जिस वेदी को, मंदिर की वेदी को अपवित्र किया था, यूदा और उनके साथियों ने उसको पवित्र किया और वहाँ पर ईश्वर के लिए भेंट चढ़ाई। इतना ही नहीं, यूदस ने अपने भाइयों तथा इसराइल के समस्त समुदाय के साथ ये निर्णय किया कि प्रतिवर्ष उसी समय अर्थात किसलेव के पच्चीसवें दिन से लेकर आठ दिन तक वेदी के पुनः प्रतिष्ठान का पर्व उल्लास तथा आनंद के साथ मनाया जाएगा। ईश्वर के इस महान विजय के लिए, ईश्वर के लिए धन्यवाद का बलिदान चाहने के लिए एक सप्ताह उन्होंने निर्णय लिया कि हम एक पर्व के रूप में मनाएँगे और ये पर्व यहूदियों के अन्य पर्वों की सूची में आ गया। और आज के सुसमाचार में हमने सुना कि यीशु मंदिर में प्रवेश कर बिक्री करने वालों को यह कहते हुए बाहर निकालने लगे। लिखा है, मेरा घर प्रार्थना का घर होगा, परंतु तुम लोगों ने उसे लुटेरों का अड्डा बना दिया है। यहूदियों का एकमात्र मंदिर यरूशलेम मंदिर यरूशलेम में था और वो मंदिर यहूदियों के लिए आस्था का केंद्र था, आनंद का केंद्र था, आश्रय स्थल था।
सभी यहूदी यरूशलेम मंदिर में जाया करते थे। हम स्तोत्र 122 के वाक्य एक में पढ़ते हैं। स्तोत्रकार कहता है, मैं ये सुनकर आनंदित हो उठा, आओ हम ईश्वर के मंदिर चले। यह हर एक यहूदी का मनोभाव था। प्रभु यीशु स्वयं बार बार या सैकड़ों बार यरूशलेम मंदिर गए। जब वे छोटा बालक थे उस समय उनको मंदिर में चढ़ाने के लिए संत यूसुफ और माँ मरियम ले गए। उस समय से लेकर बराबर वो मंदिर जाया करते थे और सुसमाचार की घोषणा का कार्य भी प्रभु यीशु ने बार बार मंदिर से किया और आसपास की जगहों पर किए। तो प्रभु यीशु मंदिर बारंबार जाया करते थे, लेकिन वचन में लिखा हुआ है, एक बार जब मंदिर में प्रवेश किए तो प्रभु ने मंदिर के परिसर को देखकर बहुत ज्यादा दुखी होकर उस परिसर को शुद्ध करने का प्रयास किया। प्रभु ने देखा कि मंदिर का परिसर, मंदिर का प्रांगण बाजार बन गया था। पुरोहितों ने व्यापारियों से पैसा लेकर उनको व्यापार करने के लिए मंदिर का प्रांगण दे दिया था, परिसर दे दिया था और वहाँ पर जानवर, चिड़िए बेचने खरीदने का काम चल रहा था। पूरे मंदिर का प्रांगण अपवित्र किया गया था और प्रभु ने कहा, मेरा घर प्रार्थना का घर होगा, ये लिखा हुआ है, परंतु तुम लोगों ने उसे लुटेरों का अड्डा बना दिया है। और प्रभु ने उन सबको वहाँ से भगा दिया और मंदिर के पूरे परिसर को, प्रांगण को शुद्ध किया, पवित्र किया। ये हमें सुसमाचारों में पढ़ने को मिलता है। प्रभु के मंदिर में प्रवेश करना और उसको शुद्ध और पवित्र करना हमारे लिए आज भी एक महत्वपूर्ण संदेश लेकर आता है। कोरिन्थियों के पहले पत्र के अध्याय तीन उसके वाक्य सोलह में पौलुस कहते हैं कि आप नहीं जानते कि आप ईश्वर के मंदिर हैं। कुरिन्थियों के पहले पत्र के अध्याय छह वाक्य उन्नीस में संत पौलुस कहते हैं कि आप नहीं जानते कि आपका शरीर ईश्वर का मंदिर है। हम ईश्वर के मंदिर हैं, हमारा शरीर ईश्वर का मंदिर है, हमारा घर ईश्वर का मंदिर है, हमारा परिवार ईश्वर का मंदिर है, हमारी कलीसिया ईश्वर का मंदिर है। इस मंदिर को पवित्र रखना हमारा काम है, शुद्ध रखना हमारा काम है। इसको लुटेरों का अड्डा नहीं बनाना चाहिए, सांसारिक चीजों के लिए नहीं बनाना चाहिए, ईश्वर के निवास के लिए होता है। आगे हम सुसमाचार में पढ़ते हैं कि वह प्रतिदिन मंदिर में शिक्षा देते थे और महायाजक, शास्त्री और जनता के नेता उनको सर्वनाश करने के उपाय ढूंढते थे, परंतु उन्हें नहीं सूझ रहा था कि क्या करें, क्योंकि सारी जनता बड़ी रुचि से उनकी शिक्षा सुनती थी। प्रभु के बारे में लिखा गया है कि सारी जनता बड़ी रुचि से उनके वचनों को सुनती थी। क्यों? यूहन्ना के सुसमाचार के अध्याय एक वाक्य चौदह में पढ़ते हैं, यूहन्ना लिखता है कि वह अनुग्रह तथा सत्य से परिपूर्ण था।
वह अनुग्रह तथा सत्य से परिपूर्ण था। जब यीशु वचन सुनाते थे, उनके जरिए सत्य प्रकट होता था। उनके मुख से निकलने वाला एक एक शब्द सत्य को प्रकट करता था और उसके द्वारा ईश्वर का अनुग्रह भी प्रकट होता था। आप पढ़ेंगे स्तोत्र 119 उसके 103 में हम पढ़ते हैं, मुँह में टपकने वाले मधु की अपेक्षा तेरी शिक्षा मेरे लिए अधिक मधुर है। मुँह में टपकने वाले मधु की अपेक्षा तेरी शिक्षा मेरे लिए अधिक मधुर है। आप पढ़ेंगे स्तोत्र 119 के वाक्य सैंतालीस में, वहाँ पे क्या लिखा हुआ है? तेरी आज्ञाएँ मुझे अपार आनंद प्रदान करती हैं, मैं उन्हें सारे हृदय से चाहता हूँ। तेरी आज्ञाएँ मुझे अपार आनंद प्रदान करती हैं, मैं उन्हें सारे हृदय से चाहता हूँ। यही कारण है कि जनता प्रभु की वाणी को लगातार सुनती थी। समाचार में आगे आप पढ़ेंगे कि जनता सुध बुध खोकर उनके पीछे वचन सुनने के लिए लग जाती थी। यहाँ तक कि प्रभु को उन पर दया आई। प्रभु ने कहा, कई दिनों से मेरे पीछे लगे हुए हैं, इनके लिए खाने के लिए कहाँ से हम सामग्रियाँ लाए हैं? क्योंकि प्रभु के मुँह से जो शब्द निकलते थे उसके द्वारा ईश्वरीय सत्य और सामर्थ्य प्रकट होता था। यूहन्ना के सुसमाचार के अध्याय पंद्रह वाक्य ग्यारह में प्रभु यीशु कहते हैं, मैंने तुमसे यह सब इसीलिए कहा है जिससे मेरा आनंद तुम में हो और तुम्हारा आनंद परिपूर्ण हो। प्रभु ने अपने वचन के द्वारा हम मनुष्य जाति को अपना आनंद प्रदान किया। प्रभु का वचन सुनते समय लोगों के अंदर आनंद उत्पन्न हुआ। लूकास के सुसमाचार के अध्याय 24 में आप पढ़ेंगे कि प्रभु यीशु के दो शिष्य जो एम्माउस के मार्ग पर चल रहे थे, उन्होंने बाद में कहा, जब प्रभु हमें वचन सुना रहे थे और धर्म, धर्मशास्त्र की व्याख्या कर रहे थे तो हमारे हृदय कितने उद्दीप्त हो रहे थे, आनंद से भर रहे थे। प्रभु का वचन आनंद देता है, इसीलिए लोग बड़ी रुचि से प्रभु के वचन को सुनते थे। हमारे लिए भी एक संदेश है, प्रभु का वचन हमें आनंद प्रदान करता है, इसलिए हमें रुचि से उसको सुनना चाहिए, बड़े चाव से उसको सुनना चाहिए। मैं प्रभु को धन्यवाद देता हूँ कि आप प्रभु के वचनों को सुनते हैं। प्रभु आप सबको आशीष दें। आइए हम प्रार्थना करें। प्रभु यीशु धन्यवाद देते हैं आज के सुंदर दिन के लिए, तेरे पवित्र वचनों के लिए। ए प्रभु, तेरे वचनों में लिखा हुआ है कि तेरे वचन के द्वारा हमें ज्योति मिलती है, हमारे पथ को तेरा वचन आलोकित करता है। तेरे पवित्र वचनों को रुचि के साथ सुनने के लिए हमें कृपा दीजिए। हे प्रभु यीशु, इन वचनों को सुनने वाले मेरे भाई बहनों को आशीर्वाद देना। आज का संपूर्ण दिन उनके लिए आशीष का दिन हो। वे जो भी करें, जहाँ भी जाएँ, वहाँ पर तेरी आशीष का उनका एहसास हो। हमारी इस प्रार्थना को ग्रहण करना प्रभु, आमीन।
प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। वाणी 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 पवित्र है, शाश्वत है, जीवन का मन्ना है।